Hello everyone, welcome back to mathon. Average का ऑल टीसीएस क्वेश्चन सीरीज चल रहा है। ये कब आया था ये पहला वाला क्वेश्चन? सर इसके पहले कितना सारा क्लासेस हो चुका है? सर सात क्लासेस हो चुका है। ये क्लास नंबर एट है, एवरेज चल रहा है। The average of twelve number is forty two and the, the average of the last five numbers is forty and that of the first four number is forty four. The sixth number is six less than the fifth and five less than the seventh. The average of the fifth and seventh number is, ध्यान से सुनना, हमें सिक्स नंबर को अगर हम लोग एक्स पकड़ ले तो हमें बताओ फिफ्थ नंबर क्या हो जाएगा सर? देखो लिखा हुआ है six number is six less than the fifth, मतलब छः लेस देन है फिफ्थ से, तो फिफ्थ नंबर आ जाएगा आपका एक्स प्लस सिक्स और सेवन्थ नंबर कितना आ जाएगा फाइव लेस देन द सेवन्थ, तो सेवन्थ नंबर आ जाएगा x plus x plus five, ठीक है। तो क्वेश्चन के अनुसार क्या दिया हुआ है कि बारह नंबरों का एवरेज कितना दिया हुआ था फोर्टी टू, ठीक है। तो बारह नंबर का अगर एवरेज फोर्टी टू दिया हुआ है तो बारह इंटू फोर्टी टू कितना आता है सर? बारह इंटू फोर्टी टू आ जाएगा बारह दूना चौबीस, चार कैरी फॉरवर्ड दो, बारह चौका अड़तालीस और दो उनचास पचास, ठीक है। तो फाइव जीरो फोर आ रहा है। अब देखो सर ये फाइव जीरो फोर बराबर हम लोग क्या लिख सकते हैं सर? यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है, आ, average of last five numbers, तो पाँच नंबर का कितना है सर? पाँच इंटू चालीस, ठीक है, देखो चालीस दिया हुआ है। And the first four number is forty four, तो फोर इंटू फोर्टी फोर दिया हुआ है, हाँ सर। अब प्लस सिक्स नंबर क्या दिया हुआ है सर? सिक्स नंबर एक्स है, फिफ्थ नंबर एक्स प्लस सिक्स, तो x plus six plus x plus x plus five plus five into forty, तो ये हो जाता है हमारा क्या सीक्वेंस जो मांगा गया है। तो अब यहाँ से क्या बताओ, यहाँ से बताओ कि फाइव जीरो फोर बराबर हमें क्या मिल जाएगा, बराबर चार इंटू फोर्टी फोर कितना होता है, चार चौके सोलह, चार चौके सोलह एकम सत्रह, तो one seventy six plus x three x plus, यहाँ से थ्री एक्स होता है, ये थ्री एक्स प्लस छः पाँच ग्यारह प्लस पाँच चौके बीस दो सौ, तो यहाँ वहाँ से चल जाएगा, तो थ्री एक्स इक्वल्स टू कितना आ जाएगा sir, three x equals to five zero four minus तीन सौ छिहत्तर, ठीक है, थ्री सेवेंटी सिक्स, तो कितना आ जाएगा आपका थ्री सेवेंटी सिक्स नहीं थ्री एट्टी सेवन कर लेते हैं, तो सात सात चौदह, इधर आठ एकम नौ एकम दस, तीन एकम चार एकम पाँच, तो एक सौ सत्रह, तो एक्स बराबर कितना आता है सर तीन तिया नौ, तीन नौ सत्ताईस, तो थर्टी नाइन आ जा रहा है। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, तो यहाँ seventh number five the find the average of fifth and seven number, तो फिफ्थ नंबर कौन सा था सर एक्स प्लस सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से total sum of the fifth and seven number कितना आता है टू एक्स प्लस छः पाँच ग्यारह, तो ये एवरेज कितना हो जाएगा सर अपॉन टू हो जाएगा। सर जैसे ही अपॉन टू कर देंगे हमें क्या मिल जाएगा सर नंबर मिल जाएगा। तो देखो ध्यान से टू एक्स प्लस इलेवन कितना होता है sir two x plus eleven sir thirty nine into two मतलब सर नौ दूना अठारह, दो दूना दो तिया छः कम सात, seventy eight plus eleven upon two मतलब सर पॉइंट फाइव में आएगा, तो eighty nine upon two that is equals to forty four point five आ जाएगा आपका आंसर। कहाँ है option number B is the correct answer. देखो ओके सर, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सर ये होता है नॉर्मल प्रोसीड्योर, क्या आप दूसरे प्रोसीड्योर से निकाल सकते थे? हाँ सर बहुत आसानी से भी निकल सकता था, लेकिन ये भी वही उसी तरीके से आप एवरेज से कितना ज़्यादा एवरेज से कितना कम ये भी कर सकते थे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
क्या दिया हुआ है? The average weight of a certain number of students in a class, मतलब कुछ नंबर स्टूडेंट का क्लास में एवरेज क्या दिया हुआ है? 68.5 दिया हुआ है KG. If four new students having weight of 72.2 kg and 70.8 kg and 70.3 kg and 66.7 kg join the class, then the average of weight of all the students increase by 300 grams. The number of the students in the class initially. तो ध्यान से सुनना, ये तो नॉर्मली आप गुना करके फिर से निकाल सकते हो, ठीक है, ये नॉर्मली आप गुना करके फिर निकाल सकते हो, लेकिन हमें क्या निकालना है, हम थोड़ा सा दूसरे तरीके से समझते हैं, ठीक है। अब जो नए स्टूडेंट्स दिया गया है, क्या उनका एवरेज वेट कितना हो सकता है? अब ये जो फोर नए स्टूडेंट्स दिया हुआ है, कितना हो सकता है एवरेज वेट? सर ध्यान से सुनना कि हर एक का 300 ग्राम करके घट रहा है, ठीक है, तो चार तीन कितना घटेगा सर? 12 घटेगा। अब ये देखो क्या दिया हुआ है, पहले कितना था सर? 68.5 था, चार जने ऐड हुआ जिसके कारण से एवरेज वेट, अगर हम लोग एक्स जने थे पहले तो एक्स जने का एवरेज कितना था सर? 68.5 था पहले। अभी चार जने ऐड होने के कारण कितना घटा सर? चार जने ऐड होने का कारण एवरेज घट गया आपका एक्स, एक्स से 300 ग्राम घट गया, मतलब 0.3 घट गया। अब ये बताओ यहाँ से आप क्या निकाल सकते हो? तो जो चार जने यहाँ से 68.5 से इनका ज़्यादा कितना था ये निकाल, अच्छा ये दूसरे तरीका निकाल लेते हैं, ठीक है। देखो एक चीज़ ध्यान से सुनना, यहाँ से क्या निकल जाएगा, कितना ज़्यादा था एवरेज से हम लोग निकालने की कोशिश करते हैं, ठीक है। देखो 68.5 से 68.5 से जो नया बंदा आया, पहला वाला 72.2 कितना ज़्यादा है सर? पाँच सात बारह पॉइंट सेवन थ्री पॉइंट सेवन ज़्यादा है। फिर दूसरे, दूसरे वाले कितना ज़्यादा है सर? 68.5 से पाँच तीन आठ पॉइंट थ्री आठ दो दस, ठीक है, 2.3 ज़्यादा है। अब सर तीसरे वाले जो बंदा है उस, वो कितना ज़्यादा है सर? तीसरे वाले बंदा सर 1.8 ज़्यादा है। और चौथे वाले बंदा कितना ज़्यादा है सर? चौथे वाले बंदा कम है सर, ठीक है, चौथे वाले बंदा 1.8 कम है, तो इसको माइनस लिख लेते हैं, बाकी सब प्लस में रख देते हैं, ठीक है। अब ध्यान से देखो क्या करना है सर। देखो अगर हम लोग, अगर हम लोग पहले एक्स जने थे, अभी कितना हो गया सर? एक्स प्लस फोर हो गया, चार जने ऐड हुआ, जिसके कारण से वेट कितना रिड्यूस हुआ, 0.3 करके हर एक का रिड्यूस हुआ। तो बराबर क्या होना चाहिए, 3.7 प्लस 2.3 प्लस 1.8 माइनस 1.8, तो 1.8 1.8 कट जाएगा, इन दोनों का क्या हो जाएगा 3.7 2.3, तीन दो पाँच एकम छः, तो 6 आता है 0.6, तो पॉइंट सिक्स पॉइंट जीरो, तो थ्री टू ज़ा सिक्स, टू कर लेता है, इसका पॉइंट क्या करता है उधर 10 गुना कर देते हैं, तो एक्स प्लस फोर बराबर कितना हो जा रहा है सर? 20 हो जा रहा है, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा सर? 16 आ जाएगा। क्या ये आपको समझ में आया? Option number B is the correct answer. ये बहुत ही बेहतरीन सा सवाल था, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
देखो three numbers are such that if the average of any of two of them is added to the third number, the sum obtained are 168, 174, 180 respectively. What is the average of the original three numbers? अब देखो एक पैटर्न में दिया हुआ है, ठीक है, ये पैटर्न अगर पकड़ लोगे तो फिर दिक्कत नहीं होगा। देखो दो का एवरेज तीसरे का साथ जोड़ता है, अगर नंबर्स हम लोग ए बी सी पकड़ ले तो क्या हो जाएगा, क्या दिया हुआ है sir, A plus B upon two plus C ये दिया हुआ है, ठीक है, ये बराबर क्या दिया हुआ है 168 पकड़ लेते हैं, पता नहीं कौन सा वाला कौन सा होगा, ठीक है, तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं वैसे नहीं पकड़ते, अभी नॉर्मली समझते हैं। क्या नॉर्मली समझते हैं सर, यहाँ से नॉर्मली समझते हैं कि प्लस दूसरे केस में B plus C upon two इसके साथ जोड़ लेते हैं ए को, ठीक है, अच्छा उसके साथ क्या हो जाएगा सर, उसके साथ C plus A upon two जोड़ लेते हैं बी को, हाँ सर जोड़ लिए। तो अब बताओ ये बराबर कितना आया सर, 168, 174, 180, तो जोड़ते हैं तो आठ चौके बारह, कैरी फॉरवर्ड वन, और इधर कितना हो रहा है सर आठ आठ सोलह और छः कितना होता है, छः छः बारह, तो बाईस, दो कैरी फॉरवर्ड दो, कितना होता है सर तीन दो पाँच, पाँच सौ बाईस आ गया। अब बताओ यहाँ से, यहाँ से क्या आ जाएगा, यहाँ से आ जाता है A plus B plus two C, A plus B plus two C, फिर से आता है B plus C plus two C, B plus C plus two C, फिर से आता है कितना, ये कितना आता है सर, आ, ये इधर आता है C plus A plus two B बराबर कितना आता है sir five twenty two into two, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, यहाँ से आ जाएगा, जोड़ने की कोशिश करता है, देखो एक दो बी है, यहाँ पे कितना बी है, एक दो तीन चार, चार बी है, तो यहाँ से सर, यहाँ से क्या हो जाएगा सर फोर हमें सबके सामने आ जाएगा, तो A plus B plus C क्या आ जाएगा, A plus B plus C बराबर हमें five twenty two into two upon four आ जाएगा, तो कट जाएगा, तो दो, दो से कितना होता है, दो दूना चार, दो छः बारह, दो एकम दो, दो सौ इकसठ, ठीक है। ये तो हो गया हमारा सम। हमें क्या निकालना था, average of the original three numbers, तो A plus B plus C upon three करेंगे तो हमें एवरेज निकल जाएगा, तो two sixty one upon three, तो छः दो आठ एकम नौ, तीन आठ चौबीस, तीन सात इक्कीस, तो एट्टी सेवन आपका आंसर आ गया। कहाँ है ऑप्शन, ऑप्शन नंबर देखो बी पे दिया हुआ है। ओके सर, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The total number of students, एक second, the total number of students in a section A B of a class is 110, ठीक है। The number of students in the section A is 10 more than that of the section B. The average score of the students in B in a test is 20% more than that of student A. If the average score of all the students in the class is 72, then what is the average score of the student A? ध्यान से सुनना, इसमें क्या दिया हुआ है, total number of students in section A and B of a class is A plus B कितना दिया हुआ है, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट 110। देखो the number of the students in a section A is 10 more than that of the section B, तो सर हम लोग 10 को हटा लेते तो इसमें कितना आ जाएगा, ए में, ए में 60, बी में 50 हो सकता है, हाँ सर हो सकता है, 10 मोर देन दिया हुआ है मतलब यही होना चाहिए। The average score of the students in B तो एवरेज स्कोर बी में एवरेज स्कोर कितना हो रहा है सर? बी में कितना जाना है सर? पचास जाना है। तो बी में एवरेज स्कोर अगर सपोज एक्स पकड़ लेते हैं तो ए में कितना हो जाएगा सर? ए में एवरेज स्कोर हो जाएगा twenty percent more than that of students in A, ठीक है। मतलब ए, ए में कितना होता है ट्वेंटी परसेंट। अच्छा क्या दिया हुआ है यहाँ पे, average score of the students B in a test is twenty, अच्छा ठीक है। अच्छा ए में अगर हम लोग एक्स पकड़ ले तो बी में आता है ट्वेंटी परसेंट मोर, मतलब एक सौ बारह बटा सौ आएगा। ये क्वेश्चन में दिया हुआ है आपको, ठीक है। अब क्या दिया हुआ है, the score if the average score of all the students is seventy two then what is the average score of the student in A. तो हमें एक्स का वैल्यू निकालना है, तो एक्स का वैल्यू निकालना कोई मतलब है? हाँ सर, बहुत ज़्यादा, बहुत अच्छी तरीके से निकल जाएगा। कैसे निकलेगा देखो ध्यान से, यहाँ पे एवरेज कितना होता है सर? यहाँ पे तो सिक्सटी एक्स आ गया, हाँ सर, तो पचास दूना सौ होता है, हाँ सर आ गया, तो दो से दो छक्के बारह, देखो फिर से सिक्सटी एक्स आ गया। तो एक काम कर लेते हैं, इसको काट के हम लोग एक सौ बीस कर लेते हैं, ठीक है। जैसे ही एक सौ बीस करेंगे तो हमारे पास आंसर आ गया, ख़त्म कहानी। देखो सर यहाँ से आता है एक सौ बीस एक्स बराबर क्या दिया हुआ है, इन दोनों का एवरेज बराबर अपन टू दिया हुआ है, सेवेंटी टू दिया हुआ है, तो दो छक्के बारह, तो साठ आता है, तो छः दस साठ, छः से छः कम छः, छः दूना बारह, दो पाँच दस, दो छक्के बारह, ठीक है, सिक्स आ गया। तो एक्स का वैल्यू कितना आता है सर, सिक्स बटा फाइव। हमने क्या किया, then what is the average score of the students A, हमने क्या पकड़े थे सर, एक्स के एक्स पकड़े थे, इनका एवरेज स्कोर। तो सर यहाँ पे बताओ एक चीज़, sixty x the score of the all student, if the average score of the all student दिया हुआ था सेवेंटी टू, मतलब इनका एवरेज था सिक्सटी जने का एवरेज था सिक्सटी एक्स टोटल था, प्लस इन, इन जने का कितना था सर, एक्स प्लस सिक्सटी था, सिक्सटी एक्स यहाँ पे भी था। तो हमने टू से क्यों डिवाइड किया, तो गलती की है कहाँ सर, टू से डिवाइड करके, क्यों, क्योंकि ये एवरेज था तो हमें टू से डिवाइड नहीं करना था, हमें क्या करना था, हमें एक सौ दस से डिवाइड करना था। तो नीचे क्या हो जाएगा सर, एक सौ दस कर लेता है, तो एक सौ दस होता तब जाके हमारे आंसर आते, तब जाके क्या आंसर आते, थोड़ा सा एक बार करेक्शन कर लो, यहाँ पे गलती हुआ था, ठीक है, एक बार करेक्शन कर लेते हैं। ये क्या दिया हुआ था, इसमें दिया हुआ था कि आप अगर एक सौ बीस जने का वन ट्वेंटी एक्स का एवरेज निकाल रहे हो, one twenty x upon one hundred ten बराबर आपको सेवेंटी टू दिया हुआ है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, बारह छक्के बहत्तर, सिक्स आ गया, तो एक्स बराबर छाछठ आता है। आंसर आपके लिए कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर देखो ए पे दिया हुआ है। हमने क्या किया, हमने किया कि एक्स ए जने का कितना जने था, ए क्लास में कितना जने था वो निकाल लिया, बी क्लास में कितना जने था वो निकाल लिया। हमने ए का क्लास ए का एवरेज पकड़ लिया एक्स, तो बी का कितना हो जाएगा सर, देखो लिखा हुआ है ट्वेंटी परसेंट, यहाँ पे दिया हुआ है देखो बीस परसेंट अधिक है, तो बीस परसेंट अधिक मतलब sir plus into one twenty upon hundred कर लिए। अगर जैसे ही वन ट्वेंटी अपन हंड्रेड कर लिए तो हमारे पास आंसर कितना आ गया, ये भी सिक्सटी एक्स आ गया बी कल बी क्लास के, ठीक है। जैसे ही बी क्लास के सिक्सटी एक्स आ गया फिर आंसर हमारे पास निकल जाएगा। देखो जैसे ही ये सिक्सटी एक्स सिक्सटी एक्स आता है तो दोनों का एवरेज कितना होता है sir, one twenty x upon कितना जने था, एक सौ दस जने था, बराबर आपको कितना दिया हुआ है सर, सेवेंटी टू दिया हुआ है, तो सेवेंटी टू वैल्यू पुट कर लिए तो ख़त्म कहानी। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
Four different numbers are written in the ascending order, ठीक है, छोटे से लेकर बड़े तक लिखा हुआ है असेंडिंग ऑर्डर मतलब। तो one third of the average of the all the four numbers is 19 less than the of the greatest of this number. मतलब क्या दिया हुआ है, अगर छोटे से बड़े नंबर लिख रहे हो ए बी सी डी हम लोग पकड़ लेते हैं, ठीक है, अच्छा डी छोटा, हाँ सर नंबर ऐसा दिया हुआ है ए बी सी डी। अब बताओ एक चीज़, one third of the average of all the four, मतलब one third of the average मतलब sir A plus B plus C plus D upon four, ये वन थर्ड ऑफ एवरेज दिया हुआ है, बराबर कितना दिया हुआ है, all the four numbers is 19 less than the greatest of this number. Sir greatest कौन सा है, डी, तो डी माइनस नाइनटीन, ये एक इक्वेशन दिया हुआ है। If the average of the first three numbers is 12, मतलब sir A plus B plus C, A plus B plus C upon three दिया हुआ है, 12 दिया हुआ है, then the greatest number among the given numbers, तो क्या हो जाएगा sir A plus B plus C के वैल्यू, यहाँ पे एक ऑप्शन है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है, देखो 21, ये याद रख लेना, क्यों बोला क्योंकि यहाँ पे नहीं दिख रहा था इसीलिए बोला। तो बारह तिया कितना होता है सर, बारह तिया थर्टी सिक्स होता है, तो A plus B plus C के वैल्यू थर्टी सिक्स निकालो, तो यहाँ से क्या हो जाएगा thirty six plus D upon चार तीन बारह बराबर क्या दिया हुआ है सर, डी माइनस नाइनटीन दिया हुआ है। तो ध्यान से देखो बारह तिया छत्तीस होता है, ये हो गया three plus D upon twelve equals to D minus nineteen लिख सकते हैं, हाँ सर। तो एक काम करो D minus D upon twelve बराबर क्या हो जाएगा, इधर होता है उन्नीस तीन बाईस, तो डी ट्वेल्व मतलब ग्यारह डी अपॉन ट्वेल्व, ग्यारह डी अपॉन ट्वेल्व बराबर कितना आया आपके पास बाईस आ गया। तो जैसे ही बाईस आया था तो यहाँ पे ये डी इक्वल्स टू कितना आ जाएगा सर, डी इक्वल्स टू आ जाता है बारह दूना चौबीस, तो कहाँ है option number C is the correct answer. तो यही तो मांगा था आपको, कोई दिक्कत आशा करते नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, the average marks of forty students were found to be sixty eight, चालीस जने का दिए फाउंड किया गया, चालीस जने का एवरेज क्या है सर सिक्सटी एट फाउंड किया गया, ठीक है। अब देखो ध्यान से देखना क्या दिया हुआ है। अब देखो दिया हुआ है if the marks of two students were incorrectly entered, मतलब sir forty eight and sixty eight instead of eighty four and forty six, तो सर यहाँ से ये कितना बढ़ेगा एवरेज में, सर एवरेज में ये बढ़ेगा सर आठ से आठ छः के चौदह, इधर कितना होता है चार एकम पाँच तीन आठ, तो छत्तीस बढ़ना चाहिए। लेकिन देखो चौंसठ लिख दिया फोर्टी सिक्स के जगह पे, यहाँ पे कितना घटेगा सर छः आठ चौदह, देखो फोर्टी सिक्स को सिक्सटी फोर से माइनस कर रहे हैं तो छः आठ चौदह, चार एकम पाँच, पाँच एकम छः, तो अठारह, तो अठारह दूना छत्तीस, तो इसके साथ सिक्सटी एट जो एवरेज पहले से ही था, इस सिक्सटी एट एवरेज के साथ हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जोड़ना पड़ेगा। क्या जोड़ना पड़ेगा सर, एटीन जोड़ना पड़ेगा। लेकिन सर ये तो एवरेज का था, हाँ सर, तो एटीन अपन फोर्टीन जोड़ दो ना, तो एटीन अपन फोर्टीन जोड़ना है तो कितना होता है सर, दो नौ अठारह, दो बीस चालीस, तो नौ को दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आता है सर साढ़े चार, लेकिन पॉइंट फोर फाइव कर लेते हैं क्योंकि पॉइंट एक है, तो यहाँ से सिक्सटी एट के साथ पॉइंट फोर फाइव जोड़ेंगे तो एवरेज क्या आ जाएगा सर sixty eight point four five.
ठीक है सर, कोई दिक्कत आशा करते नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। अब देखो 40 स्टूडेंट के एक क्लास में देखो 45% आर गर्ल्स, ठीक है, एक 40 स्टूडेंट के क्लास दिया हुआ है जिसमें 45% ग्लास दिया, गर्ल्स दिया हुआ है and the remaining are boys. If the average of the girls marks 54, that of the boys is 46, what is the average of whole class? देखो ध्यान से सुनना, 40 जने में 45, अब 45% गर्ल्स मतलब कितना हुआ sir, 40 into 45 upon 100, ठीक है। तो ये कर लेता तो दो कट गया, तो दो दूना चार, दो पाँच दस, इधर पाँच नौ पैंतालीस, तो कितना होता है सर नौ दूना अठारह, ये अठारह जने क्या हुआ सर, ये 18 जने आपका 45% गर्ल्स था, ठीक है, गर्ल्स थी, तो ये जी। अब बॉयज़ को क्या हो जाएगा सर, बॉयज़ क्या हो जाएगा, 22 जने हो जाएगा। अब जैसे ही ऐसा सेट हमें निकल जाता है कि 18 और 22 हमें हमारा आंसर मिल गया, तो 18 जने का एवरेज मार्क्स दिया हुआ है 54। अब देखो 22 जन का एवरेज मार्क्स दिया हुआ है 46। अब मैं समझता हूँ कि आपको ये, ये एक बार समझ लोगे फिर दिक्कत नहीं आएगा। देखो ध्यान से सुनना, हम एवरेज पकड़ लेते हैं 54, ठीक है। जैसे ही हमने एवरेज 54 पकड़ लिए फिर जाके क्वेश्चन अलग हो जाएगा। कैसे क्वेश्चन अलग हो जाएगा देखो, 54 एवरेज बराबर मतलब इसमें डेप्री, इसमें डिफ्लेक्शन कितना होता है सर, नॉर्मल वैल्यू से ये कोई डिफ्लेक्शन नहीं होता, ये ज़ीरो होता है, ठीक है, क्योंकि डेविएशन, सॉरी डेविएशन कितना होता है, ज़ीरो होता है। इसका डेविएशन कितना है सर, इसके साथ 8 जोड़ेंगे तब जाके 54 आएगा, मतलब सर प्लस 8 करना पड़ेगा। कितना जने का 8 करना पड़ेगा सर, 22 जने के 8 करना पड़ेगा, ठीक है। तो कितना जने का सर, 22 जने के 8 करना पड़ेगा, तो 22 इंटू एट बढ़ाना पड़ेगा, ये तो कम है तो 22 जने के 8 घटाना पड़ेगा, सॉरी यहाँ पे 22 जने का 8 घटाना पड़ेगा तो माइनस एट करना पड़ेगा, हाँ सर। तो 22 जने के जैसे ही 8 घटाओगे तो कितना आता है, कितना घटेगा सर, सर आठ दूना सोलह, आठ दूना सोलह कम सत्रह, वन सेवेंटी सिक्स घटेगा। तो टोटल में घटेगा ना, हाँ सर 40 जने में ही घटेगा, तो 40 जने में यहाँ पे चार दस चालीस होता है, तो चार चौके सोलह, चार चौके सोलह, तो दो पाँच दस होता है, दो बाईस चालीस होता है, पाँच से कितना होता है, पाँच चार बीस दशमलव पाँच चार बीस, फोर पॉइंट फोर घटेगा। ओरिजिनली कितना दिया हुआ है सर, 54 हमने पकड़ लिए थे, उसमें से 4.4 घटाएंगे तो कितना आ जाएगा सर, 49.6 आ जाएगा आपका एवरेज। कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी पे देखो दिया हुआ है। इससे भी कर सकते थे या फिर एलिगेशन से भी आप कर सकते थे, फिर रेशियो निकाल के फिर उसको सॉल्व कर सकते थे, लेकिन ये प्रोसीजर ज़्यादा अच्छा है। कितना, कैसे कि डेविएशन कितना हो रहा है वो कैलकुलेशन एक बार कर लोगे फिर दिक्कत नहीं आएगा। अब देखो ये क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, ये कब आया था, SSC CGL 13 जून 2019 में आया था। अब देखो ये सभी रिसेंट क्वेश्चंस है, तो यहाँ पे जो पैटर्न फॉलो होगा वो भी एसएससी सीजीएल के एग्जाम में भी पैटर्न सिमिलर फॉलो होगा। The average of 27 numbers is 0, 27 number का एवरेज दिया हुआ है 0। Out of them how many may be greater than 0 एट द मोस्ट सबसे ज़्यादा। एक काम करते हैं, नंबर्स को अगर हम लोग पकड़ ले कि 26 नंबर ग्रेटर देन जीरो है और 26 नंबर एक से लेकर 26 तक है, और दूसरा नंबर क्या होना चाहिए सर, दूसरा नंबर जो होगा सो माइनस में एक आ जाएगा, मतलब एक से लेकर अगर 26 तक नंबर दिया हुआ है, एक प्लस दो प्लस तीन प्लस ऐसा करते करते आप 26 तक ले लिए, इनका सम क्या होता है sir, N into N plus one upon two, N into N plus one by two, तो twenty six into twenty seven upon two, तो ये नंबर तो दो तेरह छब्बीस, तो तेरह इंटू सत्ताईस कितना होता है, सत्ताईस दो सौ सत्तर, सत्ताईस तीन कितना होता है, सत्ताईस दूना चौदह, सात तीन इक्कीस, कैरी फॉरवर्ड दो, सात तीन दूना छः कम सात, सेवेंटी वन, तो वन सात सात चौदह, कैरी फॉरवर्ड वन, तो तीन, तो थ्री फोर्टी वन आ रहा है साम। अगर ये लास्ट वाला जो नंबर हो जाएगा वो थ्री फोर्टी वन माइनस में आ गया तो एवरेज क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, साम में जीरो आता है। अब देखो यहाँ पे क्यों ऐसा हमने किए कि एक से लेकर छब्बीस तक हमने मैक्सिमम नंबर्स ले लिए। देखो एट द मोस्ट दिया हुआ ना, तो से आ, क्या शून्य से अधिक हो हो सकता है, तो अधिक से अधिक ये जो ऑप्शन दिया हुआ है ये अधिक से अधिक के फंडा के लिए हमने चेंज कर दिया। कौन सा वाला होगा, option number C should be the correct answer. ठीक है, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। दस साल पहले family of five members was thirty eight years, तो पांच जने का एवरेज अच्छा ten years ago the average age of the family is thirty eight years, दस साल पहले थर्टी एट ईयर्स था। Now two new members join whose age difference is eight years. If the present average age of the family is the same as is it was ten years ago, what is the average of the new two young member, what is the age of the new two young members. ठीक है, तो अब ध्यान से सुनो, हमें क्या करना है, हमें थोड़ा सा समझदारी से इसको काम में ले लेना है। कैसे, देखो क्या दिया हुआ है, दस साल पहले, दस साल पहले कितना था सर, फाइव मेंबर्स का एवरेज कितना था सर, थर्टी एट था। अभी पांच जने का क्या एवरेज बढ़ना चाहिए था, हाँ सर फोर्टी एट होना चाहिए था। इसमें दो जने ज्वाइन किया, जिसके कारण से एवरेज एज क्या हुआ, थर्टी एट रिड्यूस हो चुका। कितना जने का रिड्यूस हुआ सर, छः जने का दस रिड्यूस हुआ, तो छः दस साठ रिड्यूस हुआ। ठीक है, कितना जने का रिड्यूस हुआ सर, दस साल छः जने का रिड्यूस हुआ। कितना रिड्यूस हुआ, तो छः दस साठ नहीं सर, दस बटा छः होगा सर, दस बटा छः, थोड़ा सा यहाँ पे गलत हुआ, इसको करेक्शन करो। हमने क्या किया, हमने खाली यहाँ से निकालने का कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा था, तो अभी समझते हैं पहले क्या दिया हुआ है कि 10 साल पहले average age of a family of five members, पाँच जने का एवरेज एज था 38। ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा सर, फाइव इंटू थर्टी एट कर लेंगे तो इनका एज कितना था उस टाइम निकल जाएगा। हाँ सर, क्या होता है सर, थर्टी एट का आधा करो, दस, दस गुना कर दो सर, उन्नीस एक सौ नब्बे था। ठीक है, अब पाँच जने का दस साल में कितना बढ़ जाएगा, पाँच दस पचास बढ़ जाएगा। ठीक है, तो कितना आता है सर, दो सौ चालीस हो गया। इनका एवरेज कितना हुआ सर, दो सौ चालीस हो गया। अब ध्यान से सुनना, अब जो दिया हुआ है कि मेंबर दो ऐड हुए, दो मेंबर कौन सा कौन सा, एक का एज है सर एक्स और दूसरे का एज कितना हुआ सर एक्स प्लस एट दिया हुआ है।
एक छोटा एक बड़ा है। तो अब बताओ एक चीज़, तो इसके साथ अगर टू एक्स प्लस एट जोड़ेंगे तो two x plus two four two forty eight हो गया ना? हाँ सर टू फोर्टी एट हो गया। अपॉन सात, सात जने का एवरेज बराबर कितना दिया हुआ है? देखो सर थर्टी एट के थर्टी एट ही है। तो एक चीज़ बताओ, यहाँ से क्या आप कैलकुलेशन कर पाओगे? क्या कैलकुलेशन करना है सर? यहाँ से कैलकुलेशन करना है टू एक्स इंटू, ये देखो यहाँ से कैलकुलेशन हम लोग कर लेते हैं कि टू एक्स प्लस, यहाँ से टू एक्स प्लस, अच्छा सर एक्स प्लस कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से क्या हो जाएगा sir, x plus one twenty four बराबर क्या होता है सर, सेवन इंटू उन्नीस, नौ सात तिरसठ, कैरी फॉरवर्ड छः, सात एकम सात छः तेरह, तो एक सौ तैंतीस। तो एक्स बराबर कितना आ गया सर, चौबीस से छः तीन नौ आ गया। अगर x का वैल्यू नौ आ रहा है, अब the what is the age of the new younger member, सबसे छोटे वाले बच्चे का एज कितना हुआ सर? हमने एक साल पकड़े थे, ऑप्शन नंबर बी बराबर करेक्ट आंसर, ठीक है। ये थोड़ा सा क्वेश्चन नॉर्मल था, इसको दूसरे तरीके से भी हम लोग समझ सकते थे। कैसे समझेंगे, क्या समझना जरूरी है? अच्छा ठीक है, देख लेते हैं एक बार, समझ लेते हैं, ठीक है। अभी समझ लेते हैं क्या दिया हुआ। देखो यहाँ पे दिया हुआ था दस साल पहले the average age of the family of five members thirty eight था, ठीक है। अभी दस साल के बाद एवरेज एज क्या होना चाहिए था, थर्टी एट था, पाँच जने का थर्टी एट होना चाहिए था। तो सात जने का, सात जने का एवरेज एज है थर्टी एट, अब पाँच जने का होना चाहिए था थर्टी एट, तो सर गैप कितना हुआ सर, थर्टी एट इंटू टू, ठीक है। ऐसा कुछ गैप हुआ नहीं सर, पता नहीं। अब देखो ध्यान से सुनना, सबका दस साल में एवरेज एज तो बढ़ेगा, हाँ सर बढ़ेगा। अब बताओ दस साल में कितना होना चाहिए था सर, दस साल के बाद एवरेज एज होना चाहिए था इन लोगों का फोर्टी एट होना चाहिए था, पाँच जने का फोर्टी एट होना चाहिए था, लेकिन अभी सात जने का दिया हुआ है थर्टी एट, तो अगर सात जने का फोर्टी एट हो जाता तो कितना बढ़ता, या फिर थर्टी एट होना मतलब कितना घटा सर, दस करके घटा, कितना घटा सर, सात जने का दस करके घटा, या फिर दो जने का घटा सर, दो जने का कितना घटा सर, दो जने का बीस घट गया। अभी नॉर्मली अगर समझते हैं कि यहाँ से होना क्या चाहिए था और क्या हुआ, तब जाके हमारे ये आंसर निकल जाएगा। कैसे निकलेगा देखो एक, एक बार ध्यान से देख लेना, ये समझ जाओगे फिर दिक्कत नहीं आएगा। देखो पाँच साल पाँच, पाँच जने का एवरेज था थर्टी एट, अब दस साल के बाद एवरेज होना चाहिए था फोर्टी एट, ठीक है, दस साल के बाद, ठीक है, पाँच जने का एवरेज आ गया फोर्टी एट। अभी दो जने ऐड हुआ जिसके कारण से हमें एवरेज एज कितना मिल गया, दो जने ऐड हुआ जिनका एज एक्स था, तो उस, उससे क्या हुआ थर्टी एट हो गया एवरेज एज। कितना घटा यहाँ से सर, दस घटा, तो दस कितना जने का घटा सर, पाँच जने का घटा दस। अब फिर ओरिजिनली कितना जने का घटा सर, सात जने का घटा, तो सात जने का अगर घटा रहे हो या फिर बोल सकते हो दो जने का घटा, तो दो जने का अगर घटा रहे हो तो कितना घट रहा है सर, पच्चीस घट रहा है। सर फोर्टी एट से पच्चीस को हटाएंगे तो कितना एज आ जाएगा सर इनका, सर फोर्टी एट से पच्चीस हटाते हैं तो पाँच तीन आठ और इधर होता तेईस।
अब देखो सर, एक का एज आठ साल ज़्यादा है, ठीक है, ध्यान से सुनना, एक का एज आठ साल ज़्यादा है तो सर आठ साल ज़्यादा है तो कितना हो जाएगा सर, आठ आठ इधर होता है आपका कितना हो जाएगा सर, आठ साल ज़्यादा मतलब आठ प्लस टू एक्स बराबर तेईस दिया हुआ है, तो सर टू एक्स बराबर कितना हो रहा है सर, आठ पाँच तेरह, तो पंद्रह आ जा रहा है, तो यहाँ से एक्स नहीं निकल रहा है, यहाँ से कुछ गलती हो रहा है, तो ये कैलकुलेशन थोड़ा सा पेचीदा है, इसको लीव कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग इस प्रकार से हम लोग करने का कोशिश करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में इसको समझाते हैं, इस क्वेश्चन में इसको ड्रॉप करते हैं ये कॉन्सेप्ट को। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। देखो average age of a number of number and average of a number and its reciprocal क्या दिया हुआ है, फोर दिया हुआ है। The average of its cube and its reciprocal हमें क्या दिया हुआ है sir, A plus one upon A दिया हुआ है, फोर दिया हुआ है, तो A cube plus one upon A cube क्या हो जाएगा सर, ये क्या होता है sir, four cube minus three into four, ठीक है। तो यहाँ से फोर कॉमन ले लोगे तो कितना हो जाएगा, चार चौके सोलह माइनस तीन मतलब तेरह चौके बावन आ जाएगा। हमने सही किए सर, चार चौके सोलह माइनस तीन, अच्छा ठीक है, मतलब तेरह, तेरह इंटू चार आ जाएगा। हमें क्या निकालना था sir, four cube minus three है तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या दिया होता है sir, sum of its reciprocal क्या दिया हुआ फोर, अच्छा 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 average of average average sorry sorry यहाँ से दिया हुआ था आठ दिया हुआ था, ये आठ दिया हुआ था, ठीक है। तो sir eight cube minus three into eight है, ठीक है, एवरेज दिया हुआ था तो चेक कर लेना एक बार, एवरेज के कारण यहाँ पे थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, क्या आ जाएगा इसका वैल्यू सर, ये इसका वैल्यू आ जाता है A cube plus one by A cube बराबर एट कॉमन ले लेंगे तो कितना होता है चौंसठ माइनस तीन that is equal to इकसठ, तो आठ चौके अड़तालीस, आठ कम आठ, तो फोर एट्टी एट आ जाता है आपका आंसर। हमें क्या निकालना है, the average of its cube, तो इसका एवरेज बराबर दो निकाल लेते हो, दो से डिवाइड करो तो टू फोर्टी फोर आ जाएगा आपका आंसर। कहाँ है, option number D is the correct answer, ठीक है। जो क्वेश्चन पिछला क्वेश्चन में जो प्रॉब्लम आया था, जो उसमें सेंस नहीं काम कर रहा था, हम दूसरे क्वेश्चन में वो ज़रूर देखेंगे, ठीक है, उसी सेंस को अप्लाई करने की कोशिश करेंगे, उससे क्या हो जाएगा, क्वेश्चन बहुत जल्द होता है, ठीक है, उसमें नहीं आ रहा है इसीलिए हमने छोड़ के आगे चला है। देखो the average of the first one two three four dot number is equals to one two three four. अब क्या दिया हुआ है, एन ऑड नंबर के एवरेज क्या होता है हमेशा, एन ऑड नंबर के एवरेज क्या होता है हमेशा, ऑड होता है, एन ही होता है। तो ध्यान से सुनना, एन ऑड नंबर का, अब एक प्लस दो प्लस एक प्लस तीन, सॉरी एक प्लस तीन प्लस पाँच, तीन ऑड नंबर ले लिए तो डिवाइडेड बाई थ्री कर लेते तो कितना होता है, पाँच एकम छः तीन नौ, तीन तीन नौ, देखो तीन आ गया, तीन ऑड नंबर का एवरेज तीन आ रहा है, ठीक है, फर्स्ट तीन ऑड नंबर का एवरेज तीन ही आ रहा है, तो इसीलिए one two three four odd विषम, ये देखो लिखा हुआ है विषम नंबर का संख्याओं का औसत क्या हो जाएगा sir, one two three four ही होता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
ये जो फिल इन द ब्लैंक्स है ये थोड़ा सा पेचीदा हो जाता है, कभी-कभी क्या होता है हमें देख के भी नहीं दिख, दिखता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो sir, the average of first 101 dash number is equals to 102। ये क्या होता है सर, इवन का होता है, ठीक है, ये इवन का होता है। कैसे इवन का होता है निकालने की कोशिश करता है। फर्स्ट इवन मतलब तीन इवन नंबर लिख लेता है, तो sir two, two plus four plus six का एवरेज क्या हो जाएगा, अपन थ्री कर लेते हैं तो कितना होता है, चार दो छः, छः छः बारह, तो बारह अपॉन तीन मतलब तीन चौके बारह। देखो तीन नंबर का हमने एवरेज निकाला, कितना आया सर, चार आ गया। तो इसी कारण से हमने क्या कहा कि यहाँ पे average 101, first 101 even numbers का क्या हो जाएगा एवरेज सर 102 होता है, ठीक है सर। ये दोनों, ये दोनों जो फॉर्मेट अभी करवाए, जो क्वेश्चन करवाए, ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है। ये S S C C H S L में पूछे गए थे। हालांकि क्या होता है एग्जाम के टाइम पे ये याद नहीं रखता जब तक आपने प्रैक्टिस नहीं किया। जैसे कौन सा क्वेश्चन, ये क्वेश्चन था, ये होना चाहिए था ऑड होना होगा, ठीक है, ऑड का सम क्या होता है, एन होता है, और ये क्वेश्चन क्या हुआ सर, ये इवन वाले क्वेश्चन आया, ठीक है, ये याद रख लेना, कॉपी में नोट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता है, क्या दिया हुआ है देख लेते हैं। देखो दिया हुआ है the difference between the average of the first ten prime numbers and the first ten prime numbers of two digits. अब देखो क्या दिया हुआ है, पहला टेन प्राइम नंबर कौन सा कौन सा हो जाएगा, ये लिखते लिखते आप थक जाओगे। क्यों थक जाओगे, क्योंकि निकालना पड़ता है सर, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस तेईस उनतीस, ठीक है, यह आता है फर्स्ट दस प्राइम नंबर। अच्छा दूसरे केस में क्या आ जाएगा सर, दूसरे केस में आ जाएगा टू डिजिट का बोला गया सर, इलेवन थर्टीन और इसके बाद कितना हो जाएगा सेवनटीन उन्नीस तेईस ट्वेंटी नाइन थर्टी वन आएगा, थर्टी सिक्स थर्टी सेवन आएगा, उसके बाद फोर्टी वन आएगा, उसके बाद फोर्टी थ्री आएगा। कुछ मिस हो गया तो फिर दिक्कत आ जाएगा, ठीक है। अब एवरेज क्या हो जाएगा सर, इससे माइनस करेंगे, नीचे वाले से हम इसको माइनस करेंगे। थोड़ा सा देखो तो कुछ कुछ कट जाएगा, हाँ सर कुछ कुछ तो कट जाएगा। तो क्या क्या कट जाएगा देखो सर, यहाँ से ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस कट जा रहा है, देखो ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस कट जाएगा, तेईस उनतीस तेईस उनतीस कट जाएगा। अब क्या बचा हुआ रहा sir, thirty one plus thirty seven plus forty one plus forty three, ये minus two plus three plus five plus seven upon कितना आ जाएगा सर, ये कितना नंबर का था सर, दस दस नंबर का था तो दस हो जाएगा। मैं गलती से टेन कर, दो करने वाला था, लेकिन यहाँ पे दिख गया एवरेज, इसीलिए क्या कर लिए सर, यहाँ से निकालिए। अच्छा सर देखो इकतीस से दो चल जाएगा तो कितना हो जाएगा सर, उनतीस हो जाएगा सर, उनतीस उनतीस प्लस सैंतीस से तीन चल जाएगा तो कितना हो जाएगा सर, चौंतीस आ जाएगा, चौंतीस प्लस इकतालीस से पाँच चल जाएगा तो कितना हो जाएगा, पाँच छः ग्यारह, तो thirty six plus sir forty three से सेवन चल जाएगा तो कितना हो जाएगा सर, सात चार तेरह, सात छः तेरह, तो थर्टी सिक्स आ जाएगा, अपॉन कितना आ जाएगा सर, दस आता है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा सर, छः छः बारह और अच्छा छः चार दस और नौ छः पंद्रह, ठीक है, दस और पंद्रह पच्चीस, कैरी फॉरवर्ड दो, इधर कितना होता है तीन तीन नौ, दस ग्यारह बारह तेरह, तो one thirty five upon ten मतलब कितना आया thirteen point five, option number D is the correct answer, ठीक है। ये सब क्वेश्चन ऐसा होता है जो कि आपको टाइम लगेगा ही लगेगा, किसी भी तरीके से आप टाइम रिड्यूस नहीं कर सकते, आपको तो जोड़ना ही है, तो जितना स्पीड से आप जोड़ पाओगे आपको आपका उतना अच्छे से क्वेश्चन आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। सर यहाँ पे पूछा गया है कि average of 1088 real numbers is zero, at most how many of them can be negative. अब देखो सर एट मोस्ट बोला गया मतलब सर एक ही पॉजिटिव रख के बाकी सभी को नेगेटिव कर सकते हैं। हाँ sir, option number D should be the correct answer. मैंने ये आपको पिछले क्वेश्चन में दिया था, एट मोस्ट कितना होना चाहिए जीरो से ज़्यादा, तो ये खाली उल्टा क्वेश्चन दिया हुआ है और कुछ नहीं है। S S C C H S L two thousand nineteen में पूछा गया था, ये क्वेश्चन हमेशा आता है। देखो अगर तीन नंबर का एवरेज जीरो होता है, ठीक है, ध्यान से सुनना, तो हम लोग लिख सकते हैं सर एक प्लस दो और दूसरा नंबर माइनस तीन प्लस अपॉन तीन कर देंगे तो जीरो आ जाएगा। तो ये प्लस एट मोस्ट दो नंबर आप क्या प्लस में रख सकते हो। अगर हम लोग करें माइनस वन माइनस टू, ठीक है, और इधर प्लस थ्री कर ले तो, तो एटमोस्ट आप कितना रख सकते हो सर, एक छोड़ के बाकी सारे के सारे नंबरों को आप क्या रख सकते हो सर, नेगेटिव में रख सकते हो, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, क्योंकि उसको क्रॉस होने में एक नंबर तो कम से कम ज़रूरत है ना, तो इसी कारण से क्रॉस होने में मतलब जीरो होने में। देखो लिखा हुआ है the average age of the four brothers is fifteen year, मतलब चार भाइयों का एवरेज एज दिया हुआ है पंद्रह साल। If their father is included, अगर उनके पापा का एज इंक्लूड किया जाता है तो पिताजी का एज इंक्लूड करने पर उनका एवरेज क्या हो जाता है, increase by five years. The age of the father is, देखो सर कितना जाने का एवरेज, अच्छा फोर कितना ब्रदर्स थे सर, चार ब्रदर्स थे, ठीक है, एक सेकंड, कितना ब्रदर्स थे सर, यहाँ पे चार ब्रदर्स थे। अब बताओ एक चीज़, यहाँ, यहाँ पे एक चीज़ बताओ कि फोर ब्रदर्स का एज दिया हुआ था पंद्रह साल, ठीक है, चार जने का एज एवरेज दिया हुआ था पंद्रह साल। अब पिताजी का इंक्लूड करने पर एवरेज इंक्रीज हो गया पाँच साल, तो कितना जने का एवरेज इंक्लूड इन, इंक्रीज हुआ, पाँच जने का कितना इंक्रीज हुआ, पाँच पाँच पच्चीस साल, ठीक है, कितना इंक्रीज हुआ सर, पच्चीस साल इंक्रीज हुआ। अब ध्यान से सुनना, चार जने का एवरेज था पंद्रह, अभी इंक्रीज हुआ पच्चीस साल, तो पिताजी का एज कितना होना था सर, पंद्रह प्लस पच्चीस हो जाना चाहिए, बराबर चालीस साल का। अब क्यों ऐसा होता है, अगर वो ज़्यादा एज का नहीं आएंगे तो, अगर वो ज़्यादा एज का नहीं आते हैं तो फिर क्या होगा, एवरेज नहीं निकलता। हाँ सर एवरेज नहीं निक-, एवरेज नहीं इंक्रीज होता, हाँ सर एवरेज नहीं इंक्रीज होता, तो वो आ चुके हैं, मतलब सर पहले एवरेज कितना था, पंद्रह था, अभी वो आ चुका है, इसी कारण से बढ़ गया एज, इसी कारण से कितना हुआ सर, चालीस, चालीस एज वाले एक आदमी आता है तब जाके क्या हो जाएगा सर, एवरेज इंक्रीज हो जाता है। क्या आपको ये समझ में आया? हाँ सर। तो चलिए देखते हैं कौन सा option number B is the correct answer. तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
The average of the squares of a number, क्या दिया, squares of the number one to five is. अब देखो सर इनका साम क्या हो जाता है सर, एक से एक स्क्वायर प्लस दो स्क्वायर प्लस तीन स्क्वायर करके कितना सर, पाँच स्क्वायर तक, ठीक है। तो इनका साम कितना हो जाएगा सर, फाइव स्क्वायर तक। इनका साम हो जाता है n into n plus one into two n plus one upon six, two n plus one upon six होता है। हाँ सर। अब देखो सर इनका एवरेज क्या हो जाएगा, अपॉन एन कितना नंबर है, एन एन कट गया तो n into n plus one, n plus one मतलब पाँच नंबर मतलब पाँच प्लस एक इंटू पाँच दूना दस एकम ग्यारह अपॉन छः, तो पाँच एकम छः छः कट गया तो ग्यारह आ जाएगा। Option number A is the correct answer. Okay sir, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है ये question, the average of A and B, यहाँ पे क्या दिया, ए एंड बी दिया हुआ है, एवरेज थर्टी सिक्स दिया हुआ है। अब बताओ एक चीज़, ए एंड बी का एवरेज थर्टी सिक्स है, the average of B and C का दिया हुआ है फोर्टी टू है, what is the difference between C and A. तो सर क्या करेंगे sir, B plus C upon two minus A plus B upon two कर ले तो क्या हो जाएगा सर, सी माइनस ए आ जाएगा। हाँ सर सी माइनस ए आ जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा, बराबर आ जाएगा आपका equals to forty two minus thirty six. तो कितना आता है यहाँ से B minus sorry C minus A आ जाएगा, ये C minus A upon two equals to कितना होता है छः छः बारह, ठीक है। तो सी माइनस ए कितना आ गया, सी माइनस ए आ गया आपका आंसर बारह। कहाँ है, option number B is the correct answer, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। What is the average of the first eight multiples of six among the natural numbers. मतलब क्या दिया हुआ है, मतलब दिया हुआ है आपको एट मल्टीपल्स ऑफ सिक्स, मतलब सिक्स के आठ मल्टीपल आपको निकालना है फर्स्ट। तो सिक्स के आठ मल्टीपल अगर निकालते हो तो सर सिक्स इंटू वन हो जाएगा, हाँ सर पहला multiple plus six into two हो जाएगा, हाँ सर पहला दूसरा मल्टीपल प्लस, ऐसे करते करते हम लोग चलेंगे। तो हमें क्या निकालना सर, एट मल्टीपल्स, तो one plus two plus three, यहाँ साम निकालने की कोशिश कर रहे हैं, प्लस एट कर लेते हैं, हाँ सर एट तक। तो इसका साम क्या हो जाएगा सर, इसका साम हो जाएगा six into n into n plus one by two, मतलब eight into nine upon two. ये फॉर्मूला आपने बहुत बार पढ़ा, दो चौके आठ, तो कितना होता है छः चौके चौबीस इंटू नौ, ये आ जाता है आपका। अब इनका एवरेज कितना होता है सर, आठ से काटेंगे तो आठ तीन चौबीस, तो नौ तीन कितना हो जाएगा सर, सत्ताईस हो जाएगा। कहाँ है option, option number C is the correct answer. ये एमटीएस का पूछे गए क्वेश्चन था, कहाँ पे, सिक्स सेवन्थ अगस्त टू थाउजेंड नाइनटीन में पूछे गए थे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
The average of all the prime and composite numbers up to eleven hundred, मतलब sir मतलब average of all prime and composite मिला के नेचुरल नंबर्स होता है। ये आपको डाउट करवाने के लिए कि वन से लेके आप सौ तक कितना नंबर्स है sir, N into N plus one point two, मतलब क्या फॉर्मूला होता है, N into N plus upon two, ये फॉर्मूला आता है सर। ये फॉर्मूला आपको ताकि कंफ्यूजन में आप पड़ जाओ और फॉर्मूला ना अप्लाई कर पाओ, इसलिए ऐसा दिया हुआ था। तो सौ इंटू एक सौ एक अपॉन दो, ये आंसर आ जाएगा। तो दो पचास सौ होता है ना, हाँ सर दो पचास सौ हो गया। तो पचास इंटू एक सौ एक तो जीरो, पाँच एकम पाँच, जीरो पाँच एकम पाँच, तो फिफ्टी फिफ्टी। ये कितना number sir, sum of the hundred numbers का आपका सम होता है, ठीक है। अब देखो ध्यान से सुनना, अब देखो ध्यान से सुनना, वन यहाँ से क्या एक्सक्लूड करना पड़ेगा, यहाँ से एक नंबर को हम लोग एक्सक्लूड करेंगे, हमने नेचुरल नंबर ले लिया, ठीक है। तो average of all the prime and composite number, ठीक है, कॉम्पोजिट नंबर में से क्या हम लोग ए वन मिलेगा? नहीं सर, वन नहीं मिलेगा। तो सर प्राइम में से मिलेगा? नहीं सर। तो फाइव जीरो फाइव जीरो से वन हटाते हैं और इसको नाइन्टी नाइन से डिवाइड करना पड़ेगा, तो कितना आ जाएगा sir, five zero four nine upon ninety nine. तो कितना आ जाएगा सर, यहाँ से नौ से पाँच चार नौ, नौ ग्यारह नाइन्टी नाइन, तो नौ से काटेंगे तो नौ पाँच पैंतालीस, फोर्टी फाइव फाइव, नौ छः चौवन, नौ एकम नौ, तो पाँच ग्यारह से काटते ग्यारह पाँच पचपन, ग्यारह एकम ग्यारह, तो फिफ्टी वन आ जाता है आपका एवरेज। तो ये ध्यान रख लेना, हमने नेचुरल नंबर का तो पहले निकाल लिए, उसके बाद हमें क्या लगा क्वेश्चन में से देख के कि यहाँ से कुछ हटाना पड़ेगा। तो क्या हटाना पड़ेगा, अगर आपको ये प्राइम नंबर क्या होता है, कॉम्पोजिट नंबर्स क्या होता है, ये तो आपको नहीं पता है, तब जाके कुछ नहीं होगा। वन क्या होता है, ना प्राइम होता है ना कंपोजिट होता है, कुछ भी नहीं होता, वन का कोई कैरेक्टर ही नहीं है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The average weight of twelve articles is eighteen दिया हुआ है, ठीक है। तो कितना दिया हुआ है, average weight of twelve article, बारह आर्टिकल का एवरेज वेट आपको दिया हुआ है अठारह K G. Addition of another new article reduces the average weight by five hundred gram, what is the weight of the new article. अब देखो ध्यान से, बारह आर्टिकल का था एटीन के जी, ठीक है। जैसे ही हमने एक को जोड़ दिए तो क्या हुआ, तेरह हो गया नंबर ऑफ आर्टिकल्स। हाँ सर, तेरह जाने का पाँच सौ ग्राम करके घटा, तो कितना घटा सर, दो सात चौदह होता है, तो सिक्स पॉइंट फाइव घट गया। तो सर अठारह के जी का पहले ये एवरेज था, तो उसमें सिक्स पॉइंट फाइव के जी कम वाले किसी को जोड़ेंगे तब जाके ना एवरेज घटेगा। हाँ सर, तो ये ध्यान से सुनना, कितना जने का घटा सर, आप ये अगर डाउट से हटा दोगे तो फिर खत्म हो गया। तो सर ये होता है इलेवन पॉइंट फाइव, तो कितना होता है सर इलेवन पॉइंट फाइव पहले एवरेज। ये जो वेट वाले जो, जो आर्टिकल थे उसको अगर जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, हमारे एवरेज रिड्यूस हो जाएगा। ध्यान से सुनना, एक बार फिर से समझ लो, फिर आपको ये दिक्कत नहीं आएगा। क्या होता है सर, बारह जने का एवरेज कितना दिया हुआ है, अठारह के जी।
एक जन जैसे ही जुड़ा तो तेरह हो गया, तो तेरह जने का कितना करके घटा सर एवरेज वेट? सर पाँच सौ करके घटा। मतलब ओरिजिनली होना कितना चाहिए था, अठारह के जी होना चाहिए था, लेकिन किसी कारणवश एक को जोड़ने से हमें क्या मिला सर, पाँच सौ करके वेट रिड्यूस हो गया। तो जैसे ही रिड्यूस हुआ फिर हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचा कि कितना घटा देख लेते हैं। सर तेरह जने का कितना घटा, साढ़े छः करके घटा। जैसे ही साढ़े छः साढ़े छः घटा तो हम बोल सकते हैं कि ये जो नया आर्टिकल था वो साढ़े छः किलो कम वजन वाले हमने जोड़ दिए, इसी कारण से तो एवरेज घटा। हाँ सर इलेवन पॉइंट फाइव आ गया आपका आंसर। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Given four numbers the average of the first three numbers, पहले तीन नंबर का एवरेज क्या दिया हुआ है, is four times the fourth number. ठीक है, अब देखो the average of the all four numbers is fifty two, what is the average of the first three numbers. अब देखो सर अगर नंबर्स को हम लोग समझते हैं ए बी सी डी पकड़ लेते हैं, ठीक है, फर्स्ट थ्री नंबर्स का एवरेज मतलब A plus B plus C upon three बराबर क्या दिया हुआ है, फोर्थ नंबर के कितना फोर टाइम्स, तो फोर डी दिया हुआ है। तो A plus B plus C हमें क्या दिया हुआ है, चार तीन बारह डी दिया हुआ है। हाँ सर दिया हुआ है। अब बताओ कि सर फोर नंबर का एवरेज दिया हुआ था फिफ्टी फिफ्टी टू, तो A plus B plus C plus D क्या दिया हुआ था आपको sir, A plus B plus C plus D आपको दिया हुआ था फिफ्टी टू इंटू चार, मतलब चार पाँच बीस, चार दूना आठ, तो दो सौ आठ दिया हुआ ना था। हाँ सर दिया हुआ था दो सौ आठ। अब ये चीज़ बताओ, यहाँ से A plus B plus C plus D हम लोग लिख लेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ आठ आ जाएगा। हाँ सर, तो यहाँ से माइनस करने की कोशिश करते हैं, ये माइनस ये माइनस ये माइनस ये माइनस, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, ये आता है, ये कट गया, ये कट गया। अब देखो सर यहाँ से आता है तेरह D equals to two zero eight. अब तेरह से क्या होता है सर, तेरह चौके बावन, तेरह एकम तेरह, और कितना आता है सर, इधर आता है तेरह एकम तेरह से सात सेवेंटी एट, तो तेरह से कितना होता है सर, तेरह छके सेवेंटी एट आता है, तो सोलह। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ था, what is the average of the first three numbers, तो सोलह चौके चौंसठ आ जाएगा। तो पहले तीन नंबर का एवरेज कितना था, चार गुना ऑफ डी, तो चौंसठ आ गया आपका answer, option number D is the correct answer. ठीक है सर, कोई दिक्कत आशा करते हैं कोई दिक्कत नहीं हुआ। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। देखो क्या लिखा हुआ है, average of all the prime numbers twenty one to fifty round off to one decimal. ये जो बात दिया हुआ है इससे ही आप फंस जाओगे। कैसे फंस जाओगे, फिर आपको डिवाइड ही करना पड़ेगा। इक्कीस से लेके पच्चीस तक का आपका प्राइम नंबर कौन सा कौन सा है, तेईस, उनतीस, आपका क्या आया, इकतीस आया, उसके बाद सैंतीस आया, उसके बाद इकतालीस आया, उसके बाद फोर्टी थ्री आया, उसके बाद फोर्टी सेवन आया।
और कुछ आता है? नहीं आता है। तो इनका जोड़ते हैं तो कितना आता है सर, इधर सात तीन दस मतलब कितना हुआ नाइन्टी, नाइन्टी मतलब यहाँ पे नाइन्टी आ गया, और इधर कितना होता है सात एकम आठ, चार तीन सात, तो सेवेंटी एट, तो नौ सात सोलह, वन सिक्सटी एट आ गया। अच्छा यहाँ से वन सिक्सटी एट आ गया, और इधर का कितना होता है तीस दो पचास साठ आता है, तो छः छः बारह दो सौ अट्ठाईस आ गया, दो सौ अट्ठाईस और तेईस कितना होता है आठ तीन ग्यारह, कैरी फॉरवर्ड वन, तो टू फिफ्टी वन आ गया, खत्म कहानी। टू फिफ्टी वन अपॉन कितना नंबर आया, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात से सात तीन इक्कीस, सात तीन इक्कीस, अच्छा ठीक है, तो इकतालीस आया, सात, आ, सात पाँच पैंतीस, अच्छा ठीक है पैंतीस आया, तो कितना आया छः आ गया, तो सात नौ तिरसठ आता है, सात आठ छप्पन, तो आठ के आसपास, तो thirty five point eight something आएगा, तो थर्टी फाइव पॉइंट नाइन ही ले लेता है, option number one is the correct answer. देखो अप्रॉक्स बोला गया था ना, तो इसी कारण से हमने क्या किया उसके साथ ये जोड़ दिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। What is the average of the 59, 63, 68, 77, 74, 73 when each number is divided by 23? देखो एवरेज का क्या होता है, अगर आप नॉर्मली एवरेज निकाल के उसको तेईस से डिवाइड कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। मतलब क्या हुआ, इनका एवरेज निकालते हैं तो सर 59, 63 दिया हुआ है, 68 दिया हुआ है, 77 दिया हुआ है, 74 दिया हुआ है, 73 दिया हुआ है, ठीक है। तो सात चार तीन सात सात चौदह और आठ कितना होता है आठ चार बारह बाईस, बाईस तीन पच्चीस, पच्चीस और नौ कितना होता है चौंतीस, चार कैरी फॉरवर्ड तीन, इधर कितना होता है पाँच तीन आठ छः चौदह चार और छः बीस, बीस और सात सत्ताईस और सत्ताईस चार सात चौंतीस, चौंतीस और सात कितना होता है सात चार ग्यारह, मतलब एक फोर्टी वन, ठीक है। कितना आया था एक दो तीन चार पाँच छः, पाँच छः, छः आया था, फोर वन फोर को छः से डिवाइड करता है तो छः छः के छत्तीस और कितना आता है छः नौ चौवन, सिक्सटी नाइन आया। अब देखो सर सिक्सटी नाइन जो आया ये एवरेज आया जबकि तेईस से आपने डिवाइड नहीं किए थे, तो टोटल एवरेज को तेईस से अगर डिवाइड कर दोगे तो कितना आ जाएगा, आंसर आ जाएगा आपका तेईस दिया ये होता है सर थ्री आ गया आपका answer, option number C should be the correct answer. Okay समझ में आया। मतलब अब किसी नंबर को भी एवरेज, जैसे सपोज ये क्यों ऐसा हुआ, देखो sir A plus B plus C upon three ये करते और ए को पाँच से डिवाइड करो, ध्यान से सुनना, ए को पाँच से डिवाइड करो, फिर बी को पाँच से डिवाइड करो, फिर सी को पाँच से डिवाइड करो और फिर जाके एवरेज निकालो, मतलब ये तीन होगा ना, हाँ सर तीन हो जाएगा, तो इसको तीन लिख लेते हैं। अच्छा आ गया। अब देखो सर क्या होगा, A plus B plus C upon three into one बटा फाइव, तो हमने क्या किया वही तो किए ना, यही तो एक, एक ही चीज़ है, तेईस से डिवाइड कर दिए। तो देखो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं, क्या दिया हुआ है देखते हैं।
What is the average of the first fifteen odd numbers among the natural numbers? मतलब फर्स्ट फिफ्टीन ऑड नंबर्स को निकालना, तो कैसे निकाले फर्स्ट फिफ्टीन ऑड नंबर्स? अब देखो सर पंद्रह नॉर्मली आप निकाल सकते हो एक तरीके से, और ऑड नंबर्स को भी निकाल सकते हो। फर्स्ट फिफ्टीन ऑड नंबर्स कैसे निकलेगा देखो ध्यान से, तो ए वन, अच्छा प्लस क्या हो जाएगा थ्री, प्लस क्या हो जाएगा सर फाइव, प्लस क्या हो जाएगा, ऐसा करते करते हमें निकालना है। तो कितना आएगा, मतलब कितना टर्म तक आएगा, कितना आएगा गलत बात है, कितना टर्म तक आएगा। अब पंद्रह टर्म तक निकालना है तो सर पहला टर्म कितना हुआ ए बराबर वन, कॉमन डिफरेंस डी कितना हुआ थ्री हुआ, सर साम कितना हुआ, सर साम का फॉर्मूला क्या होता है A equals to N by two into two A plus N minus one into D, ये तो आपको पता ही है, मैंने आपको पढ़ाया था एपीजीपी में। तो एन कितना हुआ सर पंद्रह टर्म, तो पंद्रह बटा दो, ठीक है, फिफ्टीन ऑड नंबर्स बोला गया था ना, तो पंद्रह बटा दो इंटू टू ए मतलब sir two into two plus पंद्रह माइनस एक मतलब सर चौदह इंटू डी, ये हो गया। अब देखो ध्यान से देखना, हमें नेचुरल नंबर बोला गया था, ठीक है, sum of the natural number. अब क्या ये नेचुरल नंबर के बीच में जीरो आता है? हाँ सर जीरो आता है। अब अगर नेचुरल नंबर के ऑड नंबर्स बोला गया था, अगर नेचुरल ऑड नंबर्स होता तब जाके क्या होता, हमें तो वही बोला गया ना। तो एन हमें क्या सिखाया गया था अभी सर, हमने आपको पहले ही सिखाया था कि एन ऑड नंबर्स के साम क्या होता है, average of n odd numbers should be always n ही होगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या आना चाहिए सर, पंद्रह ही आना चाहिए था, यहाँ से एवरेज कितना होना चाहिए था सर, पंद्रह ही आना चाहिए था। देखो सर कितना नंबर का था ये निकालना ज़रूरी नहीं था, हम निकाल लिए इसीलिए अलग बात है, लेकिन ये थोड़ा सा सम, समझो मेरी बात को। कितना नंबर है सर, पंद्रह नंबर। अब सर एक तीन पाँच को देखते हैं, ठीक है, हमने सिखाया था ना, ये निकालेंगे नहीं, ये गलत है, हमें थ्योरम को अप्लाई करना ज़रूरी है। कैसे देखो, एक प्लस तीन प्लस पाँच है, तो इनका एवरेज कितना हुआ सर, तीन नंबर का, तीन ऑड नंबर, फर्स्ट तीन ऑड नंबर, तीन एकम छः, पाँच एकम छः, तीन नौ, तो सर नौ बटा तीन कितना होता है सर, तीन तिया नौ, देखो तीन आ गया फर्स्ट थ्री ऑड नंबर का, हाँ sir first three odd number का सम आ गया थ्री। अब देखो ध्यान से इसके बाद वाले क्वेश्चन में चलता है, ये जो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट दिया हुआ है। देखो what is the average of first fifteen whole numbers. अब ये अगर समझ लिए फिर आपका तो मालामाल हो गए कि पंद्रह होल नंबर का, होल नंबर कहाँ से स्टार्ट होता है सर, जीरो से स्टार्ट होता है। ये जैसे ही समझोगे फिर आ गया एक दो तीन, ऐसा करते करते चौदह तक हमें जाना है, पंद्रह होल नंबर बोला गया था। तो सम क्या होता है sir, N upon two into two A plus N minus one into D, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, एन अपॉन टू, एन बराबर कितना हुआ सर, एन बराबर आपका आ गया कहाँ पे पंद्रह, ठीक है, पंद्रह अपन दो इंटू टू ए क्या हुआ सर, टू इंटू वन मतलब जीरो, सॉरी टू ए आ गया टू इंटू जीरो प्लस अच्छा हमने क्या किए सर, एक से लेके चौदह तक हमने काउंट कर, कर रहे हैं, ठीक है। तो ये पंद्रह नहीं करेंगे, ये चौदह कर लेते तब जाके हिसाब होगा। तो चौदह टू इंटू क्या हो जाएगा sir, two into one plus यहाँ से one plus n minus one into D, तो यहाँ से कितना आ जाएगा सर, यहाँ से आ जाएगा एन माइनस वन मतलब तेरह इंटू डी, तो तेरह इंटू वन, तो तेरह दो पंद्रह, तो दो से दो सात चौदह, पंद्रह इंटू सात कितना होता है सर, पंद्रह इंटू सात, सात पाँच पैंतीस, एक सौ पाँच, तो वन जीरो फाइव आ गया। तो इनका क्या निकालना है, एवरेज था, कितना नंबर था, पंद्रह नंबर, तो वन जीरो फाइव अपॉन पंद्रह, तो पंद्रह सात होता है एवरेज, तो सात आ गया। Option number B is the correct answer. अब देखो सर, आपको लग रहा है कि पिछला वाला क्वेश्चन में आपने तो फॉर्मूला बैठाते बैठाते छोड़ दिया। अच्छा ठीक है सर, इस क्वेश्चन को भी देख लेते हैं हम लोग फॉर्मूला बिठा के, ठीक है। कैसे फॉर्मूला बिठा के देखेंगे, देखो सर हमने क्या करना था सर, ऑड नंबर्स का तो एक तीन पाँच ऐसा करते करते हमें निकालना था पंद्रह ऑड नंबर का सम। तो नंबर ऑफ टर्म्स कितना होना चाहिए था, पंद्रह होना चाहिए था। एस एन बराबर क्या होना चाहिए था सर, एन बाई टू मतलब पंद्रह by two into two A मतलब two into two plus n minus one into D, two into one होगा ना, तो इसीलिए टू प्लस लिख दिए, two plus n minus one into D, तो एन माइनस वन मतलब पंद्रह इंटू माइनस वन मतलब चौदह इंटू दो होगा ना, कॉमन डिफरेंस जो वहाँ पे लिखते लिखते वन लिख दिए थे। तो यहाँ से कितना आता है सर, पंद्रह बटा दो, ठीक है, इंटू चौदह दूना अट्ठाईस दूना तीस, तो तीस को गुना करता है तो कितना आता है सर, दो पंद्रह तीस। ध्यान से सुनना, हमें क्या निकालना था सर, एवरेज निकालना था, तो पंद्रह इंटू पंद्रह आ गया शाम, तो इसका एवरेज कितना हुआ, पंद्रह से काट देंगे तो पंद्रह है। देखो आंसर आ गया। तो फर्स्ट एन ऑड नंबर्स का सम कितना होता है सर, एन ही होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। क्या दिख रहा है ये वाला क्वेश्चन, क्या बोला गया है, out of four numbers the average of the first three is sixteen, तो पहला तीन नंबर का एवरेज दिया हुआ है सोलह, एंड the last three numbers का, ध्यान से सुनना, ये पहला नंबर एक दो, और यहाँ पे नहीं देना था, थोड़ा सा बीच में दे देते हैं, एक दो तीन चार ऐसा नंबर दिया हुआ है। तो पहला तीन नंबर का एवरेज कितना था सर, सोलह था, ठीक है। लास्ट थ्री नंबर्स का एवरेज कितना था, पंद्रह था। If the last number is twenty one, अगर लास्ट वाला जो नंबर दिया हुआ है वो इक्कीस मिल जाता है, then the first number is, अब यहाँ से क्या निकाल सकते हो, हाँ सर निकाल सकते हैं, एक चीज़ निकाल सकते हैं। कैसे, देखो सर इन दोनों का गैप कितना हो जा रहा है, किसका किसका, अच्छा एक सेकेंड देखते हैं, ये पेन टैप क्यों नहीं चल रहा है। इन दोनों का गैप कितना हो रहा है, सोलह और पंद्रह का सर एक गैप हो रहा है। कितना नंबर कॉमन था, तीन नंबर, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा, शाम का तीन हो जाएगा। ये समझो मेरी बात को, तीन का शाम कितना था, सोलह तिया अड़तालीस होता, पंद्रह तिया पैंतालीस होता, डिफरेंस होता तीन। हमने क्या किया, एवरेज का डिफरेंस निकाले, उसके साथ नंबर ऑफ टर्म्स से गुना कर दिए, क्योंकि दोनों में ही सेम नंबर ऑफ टर्म्स था, इसीलिए हम ये कर पाए थे। तीन हो गया, जैसे ही तीन आया मतलब सर क्या हुआ सर, ए माइनस डी, अगर ये और डी ले ले तो ए माइनस डी हमें क्या मिल गया, तीन मिल गया। जैसे ही यहाँ पे देखो लास्ट नंबर इक्कीस दिया हुआ है, तो पहला वाला नंबर कितना हो जाएगा सर, इक्कीस प्लस तीन बराबर चौबीस आ जाता है। आपका आंसर आया ऑप्शन नंबर डी पे दिया हुआ है, देखो ठीक है, कोई दिक्कत आशा करते हैं कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
यहाँ पे दिया हुआ average of thirteen number is forty seven, तेरह नंबर का एवरेज दिया हुआ है, फोर्टी सेवन दिया हुआ है। तो हमें क्या निकालना है क्या नहीं निकालना है वो समझ लेते हैं, फिर जाके हम लोग कर लेंगे। देखो थर्टीन नंबर का एवरेज फोर्टी सेवन दिया हुआ है। If the average of the first three number is thirty nine and the next seven number is forty nine and eleventh number is two times the twelfth number and twelfth number is three less than the thirteenth number. अब ध्यान से सुनना, फोर्टी सेवन पहले कितना नंबर का था, तेरह नंबर का फोर्टी सेवन है। अब देखो चार जने का average of the first three, तीन जने का कितना दिया, थर्टी नाइन दिया हुआ है, फर्स्ट थ्री, ये फर्स्ट थ्री है। अब सर बाकी कितना है सर, नेक्स्ट सेवन जने का कितना हुआ सर, सात जने का दिया हुआ है सर, नेक्स्ट सेवन, नेक्स्ट ये नेक्स्ट लिखते हैं, सेवन जने का कितना दिया हुआ है सर, फोर्टी नाइन दिया हुआ है, मतलब सात तीन दस हो गया, बचा हुआ कितना तीन, मतलब कितना हुआ सर इलेवेंथ हुआ, ट्वेल्थ और थर्टीन नंबर बचा हुआ sir, T eleven T twelve T thirteen ले लेते हैं इन तीनों नंबरों को, ठीक है। तो जैसे ही हमने ये समझ लिए फिर हमारा क्वेश्चन खत्म हो गया। देखो कैसे खत्म हो गया, हमें सर ओरिजिनल एवरेज फोर्टी सेवन है, यहाँ से तीन जने के लिए घाटा कितना हुआ सर, फोर्टी सेवन से घाटा कितना हो रहा है सर, नौ सात आठ घाटा हो रहा है, तो आठ तीन चौबीस घट रहा है, ठीक है। यहाँ पे कितना हो रहा है सर, दो बढ़ गया, सात दूना चौदह बढ़ गया, तो कितना आता है सर, दस घट गया, फिर भी दस घट गया, मतलब इसमें दस बढ़ा के करना है तीनों का एवरेज, मतलब तीनों का एवरेज कितना हुआ सर, फिफ्टी सेवन हो रहा है, तीनों का साम कितना हुआ फिफ्टी सेवन इंटू तीन, मतलब पाँच तीन पंद्रह, सात तीन इक्कीस, मतलब कितना हुआ वन सेवेंटी वन आ गया तीनों का साम। जैसे ही वन सेवेंटी वन तीनों का साम आता है, आप क्या समझ रहे हो, देखो लिखा हुआ है eleventh number is two times the twelfth number, मतलब इलेवेंथ नंबर को टू एक्स पकड़ना है, एक्स को ट्वेल्थ नंबर को, and twelfth number is three less than the thirteen number, तो तेरह वाला नंबर कितना हुआ एक्स प्लस थ्री, तो इनका साम कितना हुआ sir four x plus three, हमारे पास कितना आया सर साम कितना हुआ sir four x plus three, तो फोर एक्स प्लस थ्री बराबर हमें कितना मिल गया सर वन सेवेंटी वन, ठीक है। इनका एवरेज निकालना था सर फिफ्टी सेवन निकल, हमें अगर एवरेज ही निकालना था तो देखो निकालो, लिखा क्या हुआ, what is the average of eleventh and thirteen number, हमें तीन नंबर का एवरेज फिफ्टी सेवन मिल गया, हमें दो नंबर का एवरेज निकालना था, मतलब बीच वाला, तो यहाँ से कितना आता है सर दो नंबर का, मतलब इलेवेंथ और थर्टीन, मतलब हमें थ्री एक्स प्लस थ्री निकालना था। तो यहाँ से क्या करते हैं हम लोग थोड़ा सा समझते हैं, यहाँ से क्या करते हैं, यहाँ से क्या करते हैं हम लोग थोड़ा सा समझते हैं, यहाँ से फोर एक्स इक्वल्स टू कितना होता है तीन और आठ तीन ग्यारह, तो वन सिक्सटी एट आता है, तो एक्स बराबर कितना आता है सर चार चौके सोलह, चार दूना आठ, फोर्टी टू। हमें क्या निकालना है sir three x, three x plus three निकालना है, मतलब सर हमें निकालना है अपॉन थ्री, ये तो अपॉन टू सॉरी, ये निकालना है, तो three into forty two upon three upon two ये एवरेज हो जाएगा सर, तो इक्कीस बयालीस, तो इक्कीस से तीन दूना छः, तीन कम तीन, तो तिरसठ आ गया एवरेज। हमने कुछ गलत किया? हाँ सर गलत किया। क्या गलत किया या फिर क्या नंबर था, क्या निकाल लिए, ये निकालना हमारे ज़रूरी था। देखो सर हमें क्या निकला, हमें निकल गया कि तेरह नंबर का, एक बार थोड़ा सा चेक कर लेते, तेरह नंबर का था फोर्टी सेवन, अब तीन नंबर का था थर्टी नाइन, मतलब कितना होता है सर नौ आठ सोलह, नौ आठ सत्रह, सॉरी आठ नौ कितना होता है सर, सत्रह होता है, हाँ सर आठ, आठ तीन चौबीस घाटा हो रहा है यहाँ पे। और सात जने का उनचास सेवेंटी सेवन फोर्टी सेवन से टू मतलब सात दूना चौदह ज़्यादा हो रहा है, तो द हटा देते तो दस कितना होता है सर, दस कितना घाटा हो रहा है, मतलब तीन जने का दस ज़्यादा होना चाहिए, फोर्टी सेवन की जगह पे फिफ्टी सेवन एवरेज होना चाहिए था, ठीक है। तो फिफ्टी सेवन अगर एवरेज होता तीन जने का तो कितना होना चाहिए था, फिफ्टी सेवन इंटू थ्री, सात तीन इक्कीस, कैरी फॉरवर्ड दो, पाँच तीन पंद्रह, दो सत्रह, वन सेवेंटी वन आ रहा है। तो तीन जने का क्या दिया हुआ है sir, eleventh number is two times the twelve, तो इलेवेंथ ट्वेल्व का अगर एक्स पकड़ ले तो सर इलेवेंथ नंबर कितना हुआ सर, इसका टू टाइम्स मतलब टू एक्स होता है, अच्छा ठीक है। और थर्टींथ नंबर क्या हुआ, thirteenth number is three less than and twelfth number is three less than thirteenth, तो ट्वेल्थ नंबर को एक्स प्लस थ्री पकड़ लेते तो इनका जोड़ निकालते तो फोर एक्स प्लस थ्री कितना होता है सर, माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा sir, four x minus one sixty eight, तो एक्स से चार चौके सोलह, चार दूना आठ, फोर्टी टू आता है। तो एक्स का वैल्यू अगर फोर्टी टू आता है मतलब बीच वाला नंबर अगर फोर्टी टू आता है तो हमें क्या निकालना था sir, forty two plus three, forty two plus three कितना होता है सर, फोर्टी सिक्स। अच्छा और क्या निकालना था, फोर्टी टू इंटू टू, ठीक है, यही थोड़ा सा गलत हो गया, फोर्टी टू नहीं होना है, यहाँ पे थोड़ा सा गलत आया, क्या गलत आया देखते हैं, सात तीन इक्कीस कैरी फॉरवर्ड दो, पाँच तीन, यहाँ से थोड़ा सा गलत हुआ, इसको थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, कैसे करेंगे, इसको थोड़ा सा मिटाते हैं, एकदम नॉर्मली हिसाब करते हैं, ठीक है। देखते हैं क्या दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है देखो तेरह नंबर दिया हुआ है जिसका एवरेज है फोर्टी सेवन, तो तेरह इंटू फोर्टी सेवन दिया हुआ है, हाँ सर बराबर क्या हुआ, average of the first three का तीन इंटू थर्टी नाइन हुआ है, हाँ सर, प्लस लास्ट का लास्ट कितना सर फोर्टी नाइन आया सेवन नंबर का, तो सेवन इंटू फोर्टी नाइन। बाकी नंबर्स क्या क्या है सर, बाकी नंबर से एक का है, अगर हम लोग एक्स पकड़ ले तो दूसरे का कितना हो जाएगा सर, टू एक्स हो जाएगा, तीसरे का एक्स प्लस थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या आता है सर, यहाँ से आ जाता है आपका तेरह सात नाइन्टी वन कैरी फॉरवर्ड नौ, तेरह दूना छब्बीस दूना कितना होता है सर चौवन फिफ्टी फोर और नाइन, तो फिफ्टी फोर और सॉरी तेरह, तेरह दूना छब्बीस, छब्बीस दूना फिफ्टी टू और नाइन कितना होता है सर सिक्सटी वन, तो सिक्स इलेवन बराबर यहाँ पे कितना होता है तीन तिया नौ, नौ तीन सत्ताईस, तो कितना होता है सर आपका नौ तीन सत्ताईस कैरी फॉरवर्ड दो और तीन तिया नौ दो ग्यारह, तो एक सौ सत्रह प्लस सात से गुना करते हैं सात नौ तिरसठ कैरी फॉरवर्ड छः, तो सात चौका अट्ठाईस और छः कितना होता है सर थर्टी टू, अट्ठाईस और छः thirty four, sorry three forty three plus यहाँ से कितना आता है sir four x plus three, ठीक है, ध्यान से देखना, यहाँ से क्या आता है फोर एक्स प्लस थ्री, तो इनको अगर हम लोग जोड़ते हैं तो यहाँ से घटाते हैं तो कितना आता है sir four x equals to, यहाँ से आता है सात चार ग्यारह, चार आ गया, एक आया दो हुआ, दो नौ ग्यारह, एक आ गया, फिर आता है चार, four ninety four minus three forty six, three forty six करता है तो छः आठ चौदह, आठ आता है। अच्छा और कितना आता है इधर, कितना होता है चार से आ, चार एकम पाँच, चार नौ, तीन एकम तीन से तीन एकम चार, तो वन फोर्टी एट, तो एक्स बराबर कितना आता है अपन चार, तो चार से कितना होता है चार तीन बारह, चार सात अट्ठाईस, ठीक है, तो थर्टी सेवन आ गया। तो नंबर्स क्या क्या हमें क्या निकालना था, तो यहाँ पे कुछ गलत हुआ था इसीलिए कैलकुलेशन हमारा गलत आया। तो थर्टी सेवन अगर आता है तो थर्टी सेवन इंटू थ्री निकालना है, प्लस टू होगा, sorry sir thirty seven into two निकालना है, प्लस हमें थर्टी सेवन प्लस थ्री करना है, थर्टी सेवन प्लस थ्री। हमने क्या निकाला, एक्स बराबर निकाल लिया थर्टी सेवन, मतलब सर ट्वेल्थ टर्म निकाल लिया थर्टी सेवन, हमें इलेवेंथ एंड थर्टींथ का एवरेज निकालना है। तो इलेवेंथ का कितना होगा सर, दुगना ऑफ एक्स, मतलब थर्टी सेवन इंटू टू कितना होता है, यहाँ से थर्टी सेवन इंटू थ्री मतलब सात तीन इक्कीस, कैरी फॉरवर्ड दो, ना तीन तिया नौ, दो दस ग्यारह, तो एक सौ ग्यारह प्लस तीन मतलब कितना आता है सर एक सौ चौदह, अपन दो करेंगे तो कितना आता है दो पाँच दस, दो सात चौदह, फिफ्टी सेवन आता है average. Option number B should be the correct answer. ठीक है सर, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। अच्छा ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है, आप करके ज़रूर बताइएगा क्या आता है आपका answer. The number of the students in a class is seventy five दिया हुआ है, आउट ऑफ which साढ़े तैंतीस प्रतिशत कितना है sir are boys और रेस्ट ऑफ द गर्ल्स, ठीक है। तो ये करना, नेक्स्ट डे हम लोग आंसर इसको बताएंगे, जिसका आंसर पहले आएगा सबसे पहले, ये लास्ट वाला जो ऑप्शन है देख लो एक बार, फिफ्टी फोर दिया हुआ है, ठीक है, जिसका आंसर सही आएगा उसको क्या मिलेगा, उसका कमेंट हम पिन कर देंगे, ठीक है। आपको दिख गया लास्ट वाला फिफ्टी फोर है। आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.